जैहिन दोस्तों स्वागत है आपका हमारे स्री आईएस चैनल पर एक ऐसा प्लैटफॉर्म जहां आप UPSC, State PSC एवं अधर एक्जाम्स की तैयारी एक बहतर रणनीती के साथ कर सकते हैं दोस्तों इसी सीरीज में हमने Economics की एक सीरीज शुरू की है जिसका ये Lecture No.10 होगा दोस्तों जिसके अंतरगत हम भारती बित्व विवस्था पढ़ रहे हैं और भारती बित्व विवस्था में भी Reserve Bank of India अर्थात हम RBI को पढ़ रहे हैं दोस्तों हमने RBI की Monetary Policy को टूल्स पढ़ रहे हैं जिसमें हमने कल तक की क्लासों में Quantitative अर्थात मात्रात्मक हमने टूल्स कम्प्लीट कर लिये हैं दोस्तों जिसमें Repo Rate था, Reverse Repo Rate था, CRR था, SLR था, Bank Rate, OMO और MSF दोस्तों मैं उम्मीद करूंगा कि ये सारी टूल्स आपको बहुत ही आसान भासाओं में समझ में आ गए होंगे दोस्तो इनीं का प्रयोग आगे भी होगा लेकिन आज हम दोस्तो मौतरिक नीती से सम्मंदित जो चैनात्मक था चैनात्मक टूल्स का आज हम प्रयोग करेंगे और उसको भी आज ही हम कंप्लीट करेंगे दोस्तो तो आईए दोस्तों आज हम अपनी क्लास पर चलते हैं चलिए दोस्तों देखते हैं हम आज के टॉपिक को दोस्तों टॉपिक पर आने से पहले मैं आपको ये बता दूँ कि आज हमारा जब ये चैनात्मक उपकरण समाप्त हो जाएगा तो मैं एक छोटा सा डायग्राम बनाऊंगा दोस्तों आपके लिए जो कल की वीडियो में आएगा उसमें मैं मात्रात्मक के सभी टूल्स और चैनात्मक के सभी टूल्स को एक छोटे-छोटे माइन मैप के थूरू मैं इसमें प्रजेंट करूंगा जिससे आपका विदिन 5 मिनिट के अंदर केवल 5 मिनिट में आपका मातरात्मक और चैनात्मक दोनों ही उपकरणों का रिवीजन बहुत अच्छी तरीके से हो जाएगा दोस्तों मैं डायग्राम के बेसिस से, एरो के माध्यम से, इनके माध्यमों से मैं आपको बहुत ही बहतर जो है की तरीके से एक डायग्राम प्रस्तुत करूँगा जिसमें आप पूरे के पूरे मौदरिक नीति के उपकरणों को पढ़के बहुत ही आसान भासा के साथ पांच मिनिट में पूरा रिवीजन कर लेंगे चलि दोस्तों हम आज के टॉपिक पर आते हैं और दोस्तों कल हम लोगों ने जब ओपेन मार्केट ऑपरेशन कम्प्लीट किया था अर्थात मात्राक्तमक कम्प्लीट हुआ था तो उसी से सम्मधित दो नोट्स मैंने बनाये हैं आज़े जरह हम उसको बात कर लेते हैं एक इंपॉर्टेंट नोट है दो दोस्तों ब्यवारिक पक्ष है लिखा है कि यह अनिवारे नहीं है कि रेपो रेट जब बढ़ जाएगी तो लिक्यूडिटी में सदैव कमी आए परंतु सियारार बढ़ने से लिक्यूडिटी में क डेपो रेट को बढ़ा देती है तो बहुत सारी जो कमर्शियल बैंक है जो ब्यवसाइक बैंक हैं पीन बी, SBI, bank of brother इस तरीके की बैंक कहती हैं कि हम अभी RBI से लोन नहीं लेंगे समझेगा दोस्तों हम अभी RBI से लोन नहीं लेंगे क्योंकि RBI लोन महंगा दे रहा है ले प्रॉफिट के लिए वो मार्केट में दे सकती हैं लोगों को निवेसकों को दे सकती हैं कंजूमर को दे सकती हैं कस्टमर को दे सकती हैं दोस्तों तो ये सारी चीजे तो दोस्तों आपने देखा कि जब रेपो रेट बढ़ा दी जाती है तो ये जरूरी नहीं है कि सभी बैं पैसे को वो अपने प्रॉफिट के लिए पैसो को ग्रहकों के पास पहुचाती है लोन के रूप में निविशकों के रूप में तो दोस्तों ये बताएए जब बैंक ने अर्थत आर्बियाई ने जब रेपो रेट बढ़ाया तो लिक्विडिटी में कमी आलवेज आएगी य बैंकों को अपना कुछ हिस्सा CRR की रूप में केंदर्ि बैंक अर्थात आर्बीयाई के पास रखना होता है. जैसे ही RBI CRR की रेट बढ़ा देगी, तो बैंकों को अधिक मात्रा में अपना पैसा RBI के पास रखना होगा. और ये अनिवारता bank को के पास कमी दिखाएगा किसकी liquidity की कमी हो जाएगी और इसके माध्यम से inflation को control कर सकेंगे अर्थाद bank के पास अधिक पैसा नहीं होगा कि लोगों को, ग्रहकों को, निवेसकों को वो loan दे सके और बाजार में पैसे की तरलता कम हो जाएगी तो ये एक point था दोस्तों, जो आपको समझना था, basic concepts में था कि आपको comparison करना है कि CRR का प्रभाव क्या होता है bank पे और repo rate का प्रभाव क्या होता है, तो आपने क्या समझा repo rate बढ़ जाने का मतलब ये नहीं है कि अनिवारे रूप से liquidity कम हो जाएगी, लेकिन CRR बढ़ जाने से ये sure है, 100% है कि आपके liquidity कम हो जाएगी बाजार में CRR की साथ साथ हम SLR को भी रख सकते हैं, दोस्तों आईए, दूसरे point पर हम देखते हैं, दोस्तों मैंने कल एक सब्द बताया था आपके लिए साख सरजन, आज उसी से समद्धित एक सब्द आया है, साख नियंत्रन साख का मतलब क्या होता है दोस्तों, सामाने था हम इसको रुपे से समझते हैं, क्या समझते हम रुपे से समझते हैं इसको और अर्थात liquidity से समझते हैं, कहने का मतलब आपने दोस्तों पॉलिटी में आर्टिकल 360 का जिक्र पढ़ा होगा जिसमें वित्तिय आपातकाल की स्थिती की बात की गिये उसमें कहा जाता है कि अगर राष्टपती को या ग्यात हो जाए या उसके संग्यान में आ जाए कि भारती अर्थ विवस्था की साख खत्रे में है तो वो वित्तिय आपातकाल घोसित कर देता है इसका मतलब क्या हुआ कि भारत में पैसो की कमी होने लगती है तो आप समझ गयोंगे साख का मतलब लिक्विडिटी और उस पे नियंत्रण अगर अर्बियाई लगा रही है और मॉनेटरी पॉलिसी का काम क्या होता है लिक्विडिटी पे नियंत्रण करना तो दोस्तों साख नियंत्रण क्या हो जाता है मौद्रिक नीती को ही हम साख नियंतरन कहते हैं अर्थात मौद्रिक नीती के माध्यम से भी हम लिक्विडिटी पे कंट्रोल कर रहे हैं इसलिए अगर आपसे दोस्तों पेपर में पूछता है कि साख नियंतरन किसके द्वारा किया जता है तो आप कहेंगे RBI के द्वारा किया इता है, क्यों? क्योंकि वो liquidity पे नियंतरण कर रहा है, अर्था मौद्रिक नीती के माध्यम से, मुद्रा इस्फिती, अर्था साख नियंतरण कर रहा है, वहीं दोस्तों जब साख सिर्जन, इंगलिस में आप देखेंगे किसी चीज़ का creation करना, किसी चीज़ को बनाना, और यहाँ पर bank को के द्वारा दोस्तों साख सिर्जन किया रहता है, जो अपना वो profit अर्जित करने के लिए, ताकि वो lab कमा सके, दोस्तों हम जो पैसा bank को में रखते हैं, उसका कुछ हिस्सा bank हमारे नाम से अपने पास रख लेता है, और क्योंकि आपने time deposit नहीं किया, बलकि demand deposit किया है, मैंने दोस्तों NDTL में बता दिया था आपको विस्तार से कि demand deposit और time deposit में क्या अंतर होता है, demand deposit में दोस्तों, आप किसी भी समय अपना पैसा निकाल सकते हैं, लेकिन time deposit में एक निश्चिस समय पर निकालते हैं, तो दोस्तों तो आप ये मत सोचिए कि आपने bank में पैसा जमा किया और आपका पैसा किसी और को दे दिया और आपके पास अब पैसा नहीं मिलेगा ऐसा बिलकुल नहीं है using bank हमारे पैसे का कुछ हिस्सा अपने पास रख लेती है सुरक्षा के रूप में बिलकुल मिनिमम रूप में और बाकी 80% 70% वो पैसा आगे लोगों को देती रहती है और उसी के माध्यम से वो अपना प्रॉफिट कमाती दोस्तों इसी को हम कहते है साख सिर्जन करना अगर बैंक प्रॉफिट नहीं कमाएगी तो व हम आज के टॉपिक पे आते हैं चैनात्मक उपकरणों में जो बहुत छोटे-छोटे हैं और तीन उपकरण हैं दोस्तों मुख्य रूप से आए पहले के हम बात करते हैं दोस्तों दोस्तों हम देखते हैं पहला वाला फर्स्ट मार्जिन सीमान तनिरधारन आप एक कॉमन सब्द बताईए दोस्तों जब आप किसी दुकान पर जाते हो और आप कहते हो कि सर मुझे ये जिन्स खरीदनी है कितने की होगी तो दुकान दार कोई भी रेट बताता है और आप उसको घटा के कहते हो नहीं सर मैं इतना रुपए दे पाँगो और आप मुझे इतने में ही ये जिन्स दे दीजे तो वहाँ आपने कॉमन सब्द सुनाओगा दोस्तों कि दुकान दार कहता है कि साहब इतने में तो मुझे खरीद भी नहीं पड़ती है अर्थात मेरा मार्जिन नहीं निकलेगा मार्जिन का मतलब दोस्तों कि मैं कम से कम उतना तो कमालूं जितने पर मैंने खरीदी है मैं घाटे में ना जाओ दोस्तों दुकान दार ये कहता है कि लिखा है दोस्तों, RBI द्वारा, फोकस करना दोस्तों यह सब RBI ही लगा रही है, इसलिए द्वारा लिखा हुआ है, रिण विसेज पर मार्जिन की नियुनतम सीमा निर्धारित की जाती है, अर्थात, ब्यवसाइक बैंक को द्वारा, रिण देने वाली रासी का नियुनतम मार्जिन स्वेम के पास रखना होता है, दोस्तों, अभी तो यहाँ पर आपको परिशानी हो रही होगी कि सर यह क्या लिखा है आपने, समझ में ही नहीं आया, आएए मैं समझाता हूँ, आर्बियाई द्वारा जब रिण विसेज पर, रिण दोस्तों कौन देता है, सामाने अर्थों में बैंक की यह कारे होते हैं कि वो जमा स्विकार करती है और रिण देती है दोस्तों, तो जो रिण देने की जो लिमिट होती है, मानलीजे, SBI कुछ रिण देती है, तो उसकी एक नियूनतम सीमा निर्धारित कर दी जाती दोस्तों, नियूनतम सीमा निर्धारित कर दी जाती आर्बियाई के द्वारा कि आप किसी भी ब्यक्ति को अगर आप रिण दे रहे हैं, तो बदले में वो ब्यक्ति कुछ ना कुछ गिरवी रखेगा आपके पास, तो उस गिर जमीन के कागज रख लिजिये, इसकी कीमत 10,000,000 रुपए है और आप मुझे 10,000,000 mayoría का लोन देदीजिए। सामानेता तो यही करते हैं हम लोग बैंकों के पास जाते हैं जमीन के कागज देते हैं और जमीन की कीमा 10 लाख रुपई है तो हम कहते हैं कि बैंक से कि मैनेजर साथ आप हमें 10 लाख रुपई दे दीजियें लेकिन दोस्तों यहीं बात आती है मार्जिन की बैंक क्या कहता है क्या आपको 10 लाग की जमीन पे पूरा 10 लाग रुपे डोन देता है बिल्कुल नहीं देता है वो क्या कहेगा कि सर मैं इसमें मार्जिन रखूंगा क्योंकि RBI के दिसा निर्देशों का पालन हमारे द्वारा किया जाता है बैंकों के द्वारा किया जाता है मतलब 10 लाग की आपकी जमीन है लेकिन इस पर मैं मार्जिन 30% रखूंगा मान लिजे 30% का मतलब 10 लाग का 3 लाग रुपे निकाल दीजे तो आपको किवल 7 लाग रुपे दिये जाएंगे ऐसा क्यों दोस्तों? ऐसा इसलिए होता है कि जमीन की कीमत आपके अकॉर्डिंग जो है की 10 लाग रुपे है हो सकता है भविस्व में वो जमीन की कीमत घट के 8 लाग रुपे हो जाए या 7 लाख रुपए हो जाए तो बैंक ने आपको तो 7 लाख रुपए ही दिया था और बैंक उस जमीन को अगर बेचे भी तो कम से कम उसे 7 लाख रुपए जरूर मिल जाने चाहिए जिससे बैंक घाटे में नहीं आएगी और अगर बैंक ने इस पे 30% का मार्जिन नहीं रखा होता आपको 10 लाख रुपए दे दिये होते और भविस्थ में इस जमीन की किमत 7 लाख रुपए हो गई तो बैंक को तो 7 लाख रुपए ही मिले तीन लाख रुपए का घाटा हो गया तो इसी को कहते हैं दोस्तो मार्जिन रखना अर्था जितना भी रण देने की छमता होती है किसी वस्तू के सापेक्ष में वो वस्तू जो आप गिरवी रखते हैं तो उसकी जो बाजार कीमत होती है दोस्तो उस बाजार कीमत पर कुछ प आप समझ गयोंगे एक एक्जाम्पल से समझेंगे दोस्तो और क्लियर हो जाएगा देखें दोस्तो अगर मान लीजिए आरबी ने कहा कि जब भी आप एक लाख रुपए का लोन देंगे किसी को तो आप उस पे 30% का मार्जिन रखेंगे और फिर हमें कितना लोन मिला टोटल 70,000 रुपए दोस्तो सॉरी दोस्तो देखें आप जमीन का एक कागज लेके आए और आपने कहा बैंक मैनेजर से कि सरी एक लाख रुपए की जमीन का कागज है और आप मुझे एक लाख रुपए दे दीजे लोन इस जमीन के कागज के बदले आर बी आई ने कहा है कि आपको ऐसे एक लाख रुपए के कागजों पे 30% का मार्जिन रखना है तो आपको एक लाख रुपए नहीं बलकि 70,000 रुपई ही दिये जाएंगे ताकि भविस में इस जमीन की कीमत अगर घटेगी भी तो मिनिमम से मिनिमम सत्तर हजार रुपए का प्रॉफिट मतलब सत्तर हजार रुपए बैंक को मिल जाने चाहिए आप कहेंगे सर हम भी तो पैसा देंगे तो आपकी जमीन के कागज को बेचेगा वो तो बिल्कुल अच्छी बात है अगर आप अपनी जमीन के बदले जो लोन लेते हैं और उस लोन को सही समय से चुकता करते हैं तो दोस्तो बैंकों की समस्यां बहुत कम हो जाती हैं लेकिन दोस्तो कई लोग ऐसे होते हैं जो भगोड़े हो जाते हैं लोन ले लेते हैं किसी वस्तू या किसी बिल्डिंग या किसी फार्म हाउस के आधार पर गिर्वी रखे और दोस्तो उसके बाद वो पैसा बिना दिये ही भाग जाते हैं देश छोड़ कर या कहीं भी भगवडा गोसित हो जाते हैं तो ऐसी इस्थिती में बैंक क्या करेगा उस आदमी को तो बेचेगा नहीं दोस्तो उस आदमी के द्वारा या उस निवेशक के द्वारा जो संपत्ती गिर्वी रखी गई थी उसी को तो बेचेगा और अगर उसने बैंक ने उस संपत्ती के बराबर ही उस ब्यक्ति को पैसा दे दिया होता और उस संपत्ती की कीमत वर्तमान में घट गई है तो बैंक को घटा हो जाएगा दोस्तो इसलिए कोई भी बैंक 15%, 20%, 30% का निवेशक के रूप में क्या रखती है मार्जिन रखती है ताकि भविस में अगर आप पैसा न दे सके तो उस गिर्वी रख्यू ही बस तुको बैंक बेच दे और बेच के अपने पैसे को प्राप्त कर ले लेकिन कम से कम इतना जरूर प्राप्त कर ले कि उसने जितना दिया था आपको उतना उसे मिल जाना चीए बैंक को तो इसी को कहते हैं दोस्तो एक लाग पर तीस परसेंट की मार्जिन ये फिक्स नहीं दोस्तो एग्जामपल है कि तीस परसेंट होगा पाच परसेंट होगा जो भी बस मेरा समझाने का मतलब था कि अब आप समझ लेजिएगा और ध्यान दिजएगा दोस्तो एक चीज बताइए अगर मार्जिन की सीमा आर बी आई बढ़ा देती है तो हमें रिण कम मिलेगा कि नहीं अभी 30 परसेंट है तो हमें 70 रुपे मिलना है अगर ये बढ़के 40 परसेंट हो जाए दोस्तो मार्जिन की सीमा बढ़ा दी जाए तो ये घटके कितना हो जाएगा 60 जार रुपे हो जाएगा कि नहीं यानि हमें 60 जार रुपे मिलेगा और ऐसे में हमें रिण कम मिलेगा इसका मतलब बैंकों को प्रॉफिट कब होगा जब मार्जिन की सीमा कम होगी यानि घटकर अगर 20 परसेंट हो जाए तो वो अधिक सधिक लोन दे सकेगा और जितना अधिक वो लोन देगा बैंक उतना ही उसको प्रॉफिट अधिक मिलेगा तो दोस्तों हम पढ़ क्या रहे हैं हम पढ़ रहे हैं किसके लिए मौद्रिक नीती के लिए अर्थात इंफलेशन को कंट्रोल करने के लिए अर्थात की लिक्विडिटी के प्रवाह को कंट्रोल करने के लिए दोस्तों तो liquidity के प्रवाह को अधिक से अधिक जो है कि बाजार में न जाने दिया जाए, इसके लिए क्या करेगी RBI, margin को सामानेतब बढ़ा देगी, margin को सामानेतब बढ़ाएगी और बाजार में कम rate पहुचेगा, जिसके लिए दोस्तों हम कहेंगे कि margin में परिवर्तन जब होगा, तो रिण के आकार में भी परिवर्तन होगा, अब आप समझ गयोंगे दोस्तों कि रिण के आकार में कैसे परिवर्तन होगा, आए दोस्तों हम दूसरे को समझते हैं, साख राशनिंग है दोस्तों, साख राशनिंग का मतलब क्या होता है दोस्तों, एक तरीके से राशनिंग दिना अर्थात अपर लिमिट लगा देना इसका मतलब क्यों होता दोस्तों ani केती है्ट व्यविवसाईक बैंक को कि आप जितना रिंड़ सकते हैं अगर मान लिजिए कि वह 10 लाक रिंड़ दे सकते हैं तो क्या कहेगा कि आप 10 लाक रिंड पूरा दे सकते टोटल लेकिन आपको क्या करना है कि इंडस्ट्री सेक्टर में 30% देंगे किवल उससे अधिक नहीं दे सकते सामानेता बैंक किसको रिंड देना चाती दोस्तो गरीब किशानों को वो देना नहीं चाते हैं उनके साथ पूरे कागज की कारवाई करते हैं क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि हमारे गरीब किसान भाई अपना रिंड वापस नहीं चुका पाएंगे जिसकी बज़े से बैंकों की NPA लगातार बढ़ती जाएगी NPA का मतलब दोस्तो एक ऐसी एसेट, नौन परफॉर्मिंग एसेट यानि कि बैंकों को लगएगा कि अब यह हमारा पैसा डूब जाएगा हम बैंकों के चैप्टर में दोस्तो NPA बहुत डीटेल से पढ़ने वाले हैं यहां पर बस आपने अतना समझ लीजे NPA का मतलब जो पैसा ऐसा लगए कि अब यह डूबने वाला है तो बैंक क्या करती किसान भाईयों को नहीं देती है सारा का सारा पैसा इंडस्ट्री सेक्टर को दे देती है ताकि इंडस्ट्री पे प्रॉफिट भी अधिक है और वो लोग निश्चिस समय पर जो एकि बैंकों का पैसा वापस भी कर देती है यहाँ पर समस्य दोस्तों यह आ जाती है कि अगर हम इंडस्ट्री को ही लगातार पैसा देंगे और हेल्थ में नहीं देंगे तो स्वास्ते सुविधा अच्छी नहीं होगी सिक्षा में नहीं देंगे तो सिक्षा नहीं अच्छी होगी गरीब किसानों को नहीं देंगे तो क्रिसी अच्छी नहीं होगी तो इसलिए वो एक उपरी लिमिट लगाता है RBI जिससे आप उससे अधिक रिंड नहीं दे सकते हैं इसका उद्देश क्या होता है दोस्तों कि जो मुद्रा का प्रवा है, RBI के द्वरा वो चाहता है कि लिक्विडिटी वांच्छे चेत्रों में भी उपलब्द हो सके, अर्थात क्रीसी को भी मिलती रहे, सिख्छा को भी मिलती रहे, MSME को भी मिलता रहे, इंडस्ट्री को भी मिलता रहे सब का विकास होना चाहिए इसी को कहते हैं दोस्तों कि मौद्रिक नीती के साथ ग्रोथ का भी ध्यान रखना अर्थात इन सेक्टर में भी मिलते रहना चाहिए मान लिजे, बैंक अपने पूरी रासी का 70% ही किवल लोन दे सकता है अगर उसने पूरा का पूरा पैसा इंडस्ट्री में दे दिया तो ये तीनों सेक्टर तो बरबाद हो जाएंगे इसलिए बैंक ने कहा, अर्थात RBI ने कहा कि आप इंडस्ट्री को किवल 30% दे सकते हैं, मैक्सिमम MSME को 20% दे सकते हैं, एगरिकल्चर को 25% दे सकते हैं ये मैक्सिमम है दोस्तों, इससे अधिक आप नहीं दे सकते और आप बताए अगर 70% रिण में से 30% अगर इंडस्ट्री को दे देगी तो बाकी 40% तो अपने पास नहीं रखेगी दोस्तों, क्योंकि उसका तो उद्देश लाव कमाना इसलिए वो मजबूरन MSME को भी देगी, सिक्षा को भी देगी, क्रिसी को भी देगी, स्वास्ते को भी देगी इसके माध्यम से RBI ने सभी छेत्रों में विकास की एक संभावनाओं का रास्ता खोल दिया अब आप समझ गया होंगे दोस्तों कि इसी को हम कहते हैं साख राश्निंग अर्थात एक कोटा निर्धारन कर देना, कोटा निर्धायत कर दिया जाता है कि आप किसी सेक्टर में कितना मैक्सिमम दे सकते हैं सारा पैसा नहीं देंगे, कुछ ही पैसा देंगे बाकी पैसा आप दूसरे सेक्टरों में भी धीरे-धीरे देते जाएंगे आईए तीसरा हम देखते दोस्तों एक नैतिक दवाव है जिसमें सब्द में ही लिखा हुआ है नैतिक दवाव मोरल अपील दोस्तों नैतिक दवाव का मतलब होता है कि ये बैंकों पे बाद्दिकारी नहीं होगा पहली चीज़ आईए इसको भी समझ देते हैं बहुत इजी भासा में RBI द्वारा जब अपील की जाती है कि ब्याज दरों में परिवर्तन RBI के अनुसार करें मतलब जब रेपोरेट बढ़ा दी जाती है आपको पता रेपोरेट क्यों बढ़ाई जाती है कि मार्केट में लिक्विडिटी न बढ़ सके और अभी मैंने आज की क्लास में जो नोट में नमबर वन पॉइंट लिखवाय था नोट में कि दोस्तो RBI के द्वारा जब रेपोरेट बढ़ाई जाती है तो ये कोई जरूरी नहीं है कि सभी बैंक अपनी रेट को बढ़ाके महंगा लोन दें वो अपना सस्ता लोन भी दे सकते हैं क्योंकि उन्होंने जब RBI की सस्ती रेपोरेट थी तभी बहुत सारा पैसा ले लिया था तो वो उसी सस्ती रेट पर दे रहे हैं और मार्केट में लिक्विडिटी का फ्लो होता जा रहा है और रेपोरेट के बढ़ने के बावजूद लिक्विडिटी में कोई कमी नहीं आ रही है तो इसलिए नैतिक दवाव बनाता है RBI की जब जब रेपोरेट बढ़ाई जाए तो उसी तरह से बैंक भी अपनी ब्यासदर में वृद्धी करें जिससे मार्केट में लोग कम से कम लोन लें क्योंकि महंगा लोन होगा और लिक्विडिटी को मार्केट में जाने से रोका जा सकेगा ये RBI कहती है दोस्तो लेकिन वही बात है कि बैंक को द्वारा स्विकार करना या निवारे नहीं होता है क्योंकि एक मोरल अपील होती है नैतिक दवाव होता है जिसका कोई भी एफेक्ट नहीं होता है दोस्तो ध्यान देना मातरात्मक और चैनात्मक में अब तक आपने जितने भी टूल्स पड़े सभी टूल्स सामानेतव क्या होते हैं बात्यकारी होते हैं लेकिन नहींतिक दवाव सब्द से ही समझ में आ रहा है कि ये बात्यकारी नहीं होते हैं इसका मतलब होता है दोस्तो कि RBI कहता है जब मंदी की स्थिती हो तो आप रिण अधिक से अधिक दो बाजार में और जब महंगाई की स्थिती हो अर्थात इन्फिलेशन की तो आप रिण कम से कम दो लेकिन कुछ बैंक अपने profit को कमाने की वज़े से अधिक से अधिक रिण देते चले जाते हैं और कुछ बैंक अपने खत्रे को कम करने के लिए अपने जोखिम को कम करने के लिए क्या करते bodも मंदि में बी मंदि के दौरान भी पैसा नहीं देते हैं लोगो. हम समझे वोगे चैनात्मक में दोस्तों कि अपने दोस्तों मातरात्मक पड़ा जिसमें रेपो रेट पड़ा, रिवर्स रेपो रेट पड़ा फेर अपने CRR पड़ा, SLR पड़ा BANGCRE पढ़ा, साख राशनिंग पढ़ा और भी कई सारे टूल्स होते हैं दोस्तों लेकिन यह जो है कि maximum यूज किये जाते हैं और exam में इन्हीं से question पूछे जाते हैं इनके प्रभाव के रूप में पूछे जाते हैं और मुझे उम्मीद है कि मैंने आपको सारी तरीके से आपको बताया है कि किस भी तरीके से अगर पेपर में आ जाए तो आपके कोशन गलत नहीं होंगे आई दोस्तों हम मौद्रिक नीती की बात कर लेते हैं हमने अभी तक पढ़ा सस्ती करते हैं तो लिक्विडिटी बढ़ जाती है और डिमांड लोग बढ़ जाती है लोगों की डिमांड बढ़ जाती क्योंकि उनके पास पैसे पहुंचने लगते हैं तो दोस्तों हम मौद्रिक नीती में संस्थागा सुधार की बात पढ़ेंगे क्योंकि बहुत बार ह ऐसा अर्थात liquidity को flow किया जाता है market में flow करने का मतलब घर घर जाके बाठा नहीं जाता दोस्तों वो तो चुनाओं के समय बटाजाता है जब राजनेताओं को सक्ता चाहिए होती है बाटने काया सेन से दोस्तों कि कल्यानकरी कार्यों में लोगों को अधिक सदिक रोजगार दिया जाता है जिसके माध्यम से लोगों को पारिस्रमिक की रूप में पैसे प्राप्त होते हैं जैसे कहीं सडक बनवा दी, कहीं हाईवे बनवा दिया, कहीं तालाब खुदवा दिया, कहीं जो है कि सौचाले बनवा दिया, कहीं प्रधानमंतरी आवास बनवाने लगे, तो इसमें दोस्तों मजदूरों की आवशक्ता होती है, स्रमिकों की आवशक्ता होती है और उनके पास फिर इंकम धीरे-धीरे आने लगती है और वो लोग डिमांड करने लगते हैं तो राजकोसी नीती के माध्यम से कहीं न कहीं महंगाई धीरे धीरे बढ़ती चली जाती है और उधर RBI अपनी मौधरिक नीती का प्रयोग करके इस महंगाई को कंट्रोल करना चाहता है वो चाहता है कि बाजार में पैसा कम से कम रहे उतना ही रहे जितना काम चल सके बहुत ज किन प्याज डाला है वो समय क्या होता है जब 100 पर 500 क्लो रुपे प्याज वे आती तो देखकर प्याज डाली जाती दोस्तों कि आधी प्याज डालो आधी कल डाल देना यह महंगाई का प्रभाव है जो हमारे मध्यम वर्ग और गड़िवारों की रोटी पर पढ़ता है था आए दोस्तों इस पर हम बात करते हैं अब आपको समय में आ गया होगा संस्थागत सुधार क्यों कहते हैं तो देखें यहां पर मैंने लिखा भी है उसी को कि इन्फलेशन जिस पर कंट्रोल करना और बिया का काम है ग्रोथ जिसको बढ़ाना समय ता सरकार का काम होता है इन आप मॉनेटरी पॉलिसी कमिटी जिसकी इस्थापना दोस्तों आर्बियाई एक 1934 में संसोधन करके की गई है तो आप समझ गयोंगे कि इन्फलेशन और ग्रोथ के बीच में सामंजे से बनाये रखना ग्रोथ तभी होगी दोस्तों जब मार्केट में बहुत अधिक पैसा ह होगा तो आप समझ सकते कैसे विरोधा भास हो रहा है एक तरफ आप करते हैं ग्रोथ बढ़ाने के लिए पैसा डालो दूसरी तरह करते हो महंगाई कंट्रोल करने के लिए इंफलेशन कंट्रोल करने के लिए पैसा निकाल लो मार्केट से जिसके लिए आर्बिया मॉनेटर 34 में संसूधन करके की गई है दोस्तों आई हम इस कमिटी के बारे में पढ़ते हैं दोस्तों MPC मार्क मॉनेटरी पॉलिसी कमिटी इसमें टोटल 6 सदस्य होते हैं ध्यान देना दोस्तों मैंने अभी कहा इन्फलेशन कंट्रोल करना मौद्रिक नीति की ब्यात करना ये दोनों ही कारे RBI के हैं लेकिन दोस्तों ग्रोध की जब हम बात करेंगे कल्यानकारी राज्यों की बात करेंगे तो सामानिता इसमें सरकार की भूमिका आती है तो क्या हुआ कि मौनेटरी पॉलिसी कमिटी में जब दोनों पक्षों के सदस्यों को मिला दिया गया तो दोनों लोग एक ही मंच पर बात करके इस समस्या का समाधान बहतर तरीके से कर सकते हैं इसलिए दोस्तों इसमें तीन सदस्य तो RBI से हैं और तीन सदस्य दोस्तों सरकार के द्वारा निक्ट किये आते हैं जो कि एक प्रसिद्र अर्थ सास्त्री होते हैं जिनका कारेकाल चार वर्सका होता है और जो ये पूरी तरीके से बताते हैं कि किस तरीके से हम अर्थ बिवस्था को आगे बढ़ा सकते हैं GDP में ग्रोथ करा सकते हैं और साथी साथ लोगों की इंकम बढ़ा सकते हैं तो दोस्तों ये तो अपना पक्ष रखेंगे वहीं RBI में RBI की मेंबर की बात करें तो दोस्तों RBI में एक गवर्नर होते हैं एक डिप्टी गवर्नर होंगे और एक केंदरी बोर्ड से होते हैं दोस्तों अब आपको समझ में आ रहा होगा जब मैंने RBI की क्लास में पहले दिन बताया था कि RBI सनचना में सबसे टॉप पर गवर्नर थे फिर चार डिप्टी गवर्नर थे इसी में रीजनल गवर्नर भी थे दस निदेशक भी थे सरकार के दो प्रतनिधी वित्मंत्राले से थे तो यह वहीं से हैं दोस्तों MPC में आए हुए सदसे तीन सदस से सरकार ने गठित किये प्रसिद अर्थसास्त्री की रूप में जो ग्रोथ को ध्यान में रखके फोकस करते हैं और तीन सदसे RBI के हैं जो सामानेता मॉनेटरी पॉलिसी अर्थात इंफलेशन पर ध्यान देते हैं और हमारा उद्देश से बिल के आपस में बात करेंगे और समाधान निकालेंगे आए दोस्तों आगे ध्यान दीजेगा इसमें कोशन बन जाता है कि मॉनेटरी पॉलिसी में जो सरकार के सदस न्यूक्त होते हैं उनका कारेकाल कितना होता है चार बर्स और दोस्तों RBI की जो सदस होते हैं उनका जब न्यूक्ती हुई थी इस पद पर, वो समय जितना कारेकाल था वस वही बात रहती है, वही मानने माना जाता है, इनके लिए अलग से कोई कारेकाल नहीं होता है दोस्तों, आगे देखते हम इस पर, दोस्तों इनके बीच में फिर आपस में एक निरने भी होता है, किसी भी देंगे तो इन्फलेशन पर कैसा इंपक्ट होगा, या लिकुडिटी कैसी प्रवाह करेगी, इन सब के बारे में जो निरने होगा दोस्तों, वो बहुमत के द्वारा होता है, लेकिन आपको पता है कि 6 सीटे हैं, अर्था 3 RBI से मेंबर, 3 सरकार के, अगर 6 लोग आपस में 3 3 के दायरे से बठ जाए, मतलब 3 लोग पक्ष में और 3 लोग बिपक्ष में, तो दोस्तों बहुमत तो हुआ नहीं, दोनों ही पक्ष बराबर हो गए, ऐसी इस्थिती में निरने करने के लिए, जब मत बराबर हो जाते हैं, 3-3 करके, तो दोस्तों, ऐसी इस्थिती में, माननले जाएगा अगर इधर एक मत दे दिया तो यह चार हो गया तो जिधर भी बहुमत बढ़ जाएगा फिर वो निरनायक मत के रूप में मान लिया जाएगा समझ में आ गया दोस्तों और साथी यह जो रिपोर्ट बनेगी दोस्तों उसको जनता के समख सारजुनिक भी किया जाएगा अर्थात RBI के website पे RBI के portal पे monetary policy committee report को डाल दिया जाता है आप लोग RBI के portal पे जाके visit करके आप लोग देख सकते हैं दोस्तो आगया यह दोस्तो एगला topic है दोस्तो कि MPC हमने जो बनाया उसका उद्देश क्या था क्यों हमने बनाया तो वही है दोस्तो जो मै अगर हम 2 घटा देते हैं तो 2% हो गया और 4 में अगर हम 2 जोड देते हैं तो 6% हो गया इसका मतलब 2% से लेकर 6% के बीच में हमें महहगाई को रखना है अब ये दोस्तों किसी वस्तू की कीमत 2% से लेकर 6% के बीच में रहे अर्था महंगाई 2-6% के बीच में रहती है तो अच्छी मानी जाती हमारे RBI के द्वारा तो इसलिए उसने जो आखड़ा रखा है 4-2% दूसरा दोस्तों कि समिक्षा में पारदर्सिता आनी चाहिए और जवाब देता होनी चाहिए क्योंकि जब सरकारी महकमे से 3% अर्थसास्त्री हैं और RBI के 3 सदस्य हैं तो इन दोनों के साथ मिल जाने पर पारदर्स्ता और जवाब देता बढ़ जाती है कि ग्रोथ बढ़ाने के लिए कौन जवाब दे है और मौद्रिक नीती के लिए कौन जवाब दे है वही दोस्तों मौद्रिक नीती और राजकोसी नीती में सामंजस से रखना भी इसका एकुद्देश है अब इस पॉइंट को बहुत आसानी से समझ गयोंगे वाब राजकोसी नीती का मतलब कल्यानकारी खर्च उतना ही किया जाए जितना लिक्विडिटी मार्केट में सस्टेन करे सस्टेन मतलब दोस्तों कि जितनी लिक्विडिटी हो जाने से कोई समस्या ना आए बहुत अधिक कल्यान कारी कारी करोगे तो बहुत अधिक लिक्विडिटी बढ़ जाएगी और जिसकी वज़े से महंगाई जैसी समस्या लगातार बढ़ती चली जाएगी और वहीं मौद्रिक नीती की बात होती है और इन्फलेशन और ग्रोथ में संतुलन रखना ये दोस्तों MPC के उद्दे से हैं लेकिन दोस्तों कुछ इसकी सीमाएगी हैं जिनकी बज़े से ये सही ढंग से काम नहीं कर पाती दोस्तों कुछ समस्या आती रहती है मतलब वस्तों का आदान प्रदान होता रहता है इसी को हम कहते हैं मौद्रिक नीती की विफलता हो जाती है यानि ऐसी इस्तिती में कोई महंगाई पे नियंतरण नहीं कर पाती है अर्बियाईू दूसरा वित्य समावेशन का अभाव अर्था वित्य समावेशन का मतलब कि जो वंचित बर्ग है उसको सामानेता बैंकिंग सं असंगठित वित्य बाजार की उपलब्दता होना दोस्तों हमारे भारत में असंगठित बाजार का एक बहुत बड़ा स्वरूप है जिसके बारे में असंगठित का मतलब क्या होता दोस्तों मैंने पहले ही बता था संगठित मुद्रा बाजार और असंगठित मुद्रा बा पहुंचता है क्योंकि उसका नियामक RBI होता है उसके पास एक एक डेटा पहुंचता है जिसके आधार पर वो बताता है कि हमारी inflation इतनी चल रही है हमें इतना money जो है की circulate कराना है लेकिन फिर भी हम लोग कहते हैं कि महंगाई बहुत अधिक है पैसे कम है मार्केट में क्यों होता है दोस्तों क्योंकि RBI के पास जो डेटा जाता है वो संगठित मुद्रा बाजार का जाता है जो कि एक सीमित छेत्र है उसी के हिसाब से वो अपनी policy बना देते हैं और संगठित विती बाजार की उपलबदता की बज़े से उनके पास ने इंफलेशन और ग्रोथ में सामाण जैसे बनाएं ठीक है दोस्तों तो यह वी एक समस्य होती मौद्रिक नीति की एक आखरी है दोस्तों जिसको हम आयातित इंफलेशन भी कहेंगे भी भारती अर्थ ब्यवस्ता में वैस्विक कारकों का प्रभाव है दोस्तों हमारी भा का प्रभाव हमारे उपर पढ़ता है जैसे दोस्तों जब कच्चे तेल की कीमत बढ़ जाती है तो आपने देखा होगा कि हमारे यहां पैट्रोल के दाम बढ़ जाते हैं जब कच्चे तेल की कीमत घट जाती है तो हम देखते हैं कि पैट्रोल और डीजल के दाम घट जाते है तो इसमें दोस्तो RBI कुछ नहीं कर पाती है, क्यों? क्योंकि ये वैस्विक इस्तर पर तेलों की कीमत बढ़ रही है ठीक है दोस्तो तो ये थी आज हमारी क्लास और हम लोगों ने आज इस मौद्रिक पॉलिशी को अर्थात मोनेटरी पॉलिशी को कम्पलीट किया है दोस्तो अब हम कल से अपने एक नए टॉपिक पे आगे चलेंगे जो इसी का पार्ट होगा दोस्तो अभी भारती वित्वेवस्था खतम नहीं हुई है मुझे उम्मीद है कि कल पूरी तरीके से खतम हो जाएगी छोटे-छोटे टॉपिक की रूप में दोस्तो ठीक है दोस्तो उम्मीद करता हूँ आपको यह वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी आपके काम की भी रही होगी आज सो प्लीज दोस्तो वीडियो को लाइक कर दीजे और बहुत अधिक से अधिक लोगों के साथ वीडियो को सेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब जरू दोस्तो